Welcome back everyone. तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं वर्ल्ड कप के 18वें मैच के बारे में, जो कि पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के बीच होगा। देखिए वीडियो को पूरा देखना, सारी चीज़ें इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। इस मैच के ट्रम्प कार्ड प्लेयर कौन से होंगे, इस मैच में जो वेन्यू यूज होगा उस पर क्या होने वाला है, क्योंकि ये वर्ल्ड कप का पहला ऐसा मैच होगा जो इस वेन्यू पे खेला जाएगा। इस वर्ल्ड कप पे इस वेन्यू पे एक भी मैच नहीं है, तो क्या सीन होगा वेन्यू का, क्या बैट्समैन ज़्यादा अच्छा करेंगे या बॉलर्स गेम में आएंगे, किस तरीके का विकेट होने वाला है, मैच के अंदर पाकिस्तान की टीम स्ट्रॉन्ग है या ऑस्ट्रेलिया की स्ट्रॉन्ग है, ट्रम्प कार्ड के प्लेयर्स जो इस मैच में आपके लिए गेम चेंजर का काम करेंगे, वो सारी चीज़ें इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। वीडियो को पूरा देखना और जो भी बंदा ऐसे जो वीडियो को देख रहे हैं लाइक से स्टार्ट करना। 5000 लाइक्स का छोटा सा टारगेट आप लोगों को दे रहा हूं, उम्मीद करता हूं आप लोग जरूर करवा दोगे। इस मैच के बारे में हम बात जरूर करेंगे पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया की, लेकिन उससे पहले इंडिया वाले मैच में भाई सभी ने बेहतरीन विनिंग की होगी। पर्सनली अगर मैं बात करूं तो मैंने टोटल मान के चलिए 26 से 27 लाख की विनिंग की है। हो सकता है आप लोगों को यकीन नहीं आ रहा हो, मैं सबसे पहले प्रूफ दिखाता हूं और बिना प्रूफ के क्या है मैं बात भी नहीं करता हूं। तो पहले हम बात करेंगे ड्रीम इलेवन की सेम टीम से जो मैंने आप लोगों को दी थी, ठीक है। तो गाइस देखिए, मैंने जो आप लोगों को टेलीग्राम पे टीम दी थी उसी टीम से पाँच लाख छियानवे हज़ार, चार हज़ार का डिफरेंस है, छः लाख की ये मेरी विनिंग थी ड्रीम इलेवन पे, सेम टीम से जो मैंने आप लोगों को टेलीग्राम पे दी थी। आपको बताइए कि भाई मैं टेलीग्राम पे रिजल्ट शेयर नहीं किया था, बहुत सारे लोगों ने मुझे मैसेज भी किया, जितने भी लोगों ने मैसेज किया सब ने लाजवाब विनिंग की। तो कॉन्ग्रेचुलेशन कल वाले मैच के लिए। अब देखिए ये जो मेरी टीम अभी आपको स्क्रीन पे दिख रही है, ये सेम टीम मैंने आप लोगों को टेलीग्राम पे दी थी, same to same ditto team, और उसी टीम के साथ मैंने इन्वेस्टमेंट भी किया और उसी टीम के साथ मैंने विनिंग भी की। तो कोशिश होगी। और देखिए क्योंकि मैंने अभी आपको बोली कि मैंने जो विनिंग की थी वो 26 से 27 लाख के समथिंग है, लेकिन आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे तो मैंने केवल 5 ही लाख विन किए। अब मेरे जो बचे 20 लाख है वो कहाँ पे विन किए वो भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, क्योंकि आपको पता होगा मैं बिना प्रूफ कोई बात नहीं करता हूँ। तो ये विनिंग आपने देखी, अब सेम टीम से मैं आप लोगों को विनिंग दिखाता हूँ लीग इलेवन पे, क्योंकि मैंने आपको बोल दिया था मैच अच्छा है और इन्वेस्टमेंट मैंने लीग इलेवन पे काफ़ी शानदार किया था। चलिए कौन सी मेरी आ, मतलब इस मैच के लिए जो टीम है वो भी दिखा देता हूँ, और जो मेरी विनिंग्स जो आई है वो भी दिखा देता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले गाइज आपको यहाँ पे दिख रहा होगा ये लीग इलेवन ऐप मेरा ओपन हो रहा है, ठीक है। यहीं पे अगर मैं बात करता हूँ इस मैच की विनिंग की, तो मेरी टीम भी आप लोग देख सकते हो, मैं टीम भी आप लोगों को दिखा देता हूँ। सेम टीम से मेरी विनिंग है, उसी टीम अभी आपको स्क्रीन पे दिख रही होगी, ठीक है। ये ड्रीम इलेवन की विनिंग। यहाँ पे हम बात करते हैं हमारी टीम की, तो ये मेरी आपको शायद दिख रही है, नहीं दिख रही आपको, मतलब सही तरीके से दिख रही होगी। सेम टीम सेम पॉइंट भी आपको दिख रहे होंगे आठ सौ छब्बीस पॉइंट पाँच। और वहीं पे अगर मैं बात करता हूँ विनिंग्स की, तो विनिंग्स भी आप लोगों को शायद दिख ही रही होगी कि भाई मैंने जो कॉन्टेस्ट ज्वाइन किए थे, देखिए 280 कॉन्टेस्ट ज्वाइन किए और ए, एक दो कॉन्टेस्ट हारा था, 15 लाख का profit, same team maximum contest में रैंक वन, ठीक है। ऐसा नहीं है कि भाई मैंने अगर आपको रिजल्ट शेयर नहीं किया तो मैं हारा था, भाई इससे ज़्यादा प्रॉफिट तो मैंने वर्ल्ड कप की किसी मैच में उठाया ही नहीं है। टीम हमारी बहुत लाजवाब थी और हमारा प्रॉफिट काफ़ी अच्छा रहा था। तो मेरी कोशिश पूरी होगी कि ये जो मैच जिसकी अभी आप वीडियो देख रहे हो ऑस्ट्रेलिया और पाकिस्तान का, ये मैच भी हमारे लिए काफ़ी अच्छा जाए। और नॉर्मली मैं बोलूँ तो मैच भी ये काफ़ी अच्छा रहने वाला है, जहाँ आपके लिए बहुत सारे ऐसे गेम चेंजर प्लेयर हैं जो काफ़ी कम सिलेक्टेड है और वही आपके लिए मैच विनर साबित होंगे। वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि इस वीडियो में आपके लिए गिव अवेज भी है जो कि हर वीडियो में ही होते हैं। जो भी रेगुलरली वीडियो को देखते हैं उन सबको मालूम होगा कि जो भी ऐसे बंदे होते हैं जो मेरी वीडियो पे पहला लाइक और पहला कमेंट करते हैं, तो उन लोगों को तीन आ, मतलब देखिए मेरी हर वर्ल्ड कप की वीडियो में मैं तीन गिव अवे करता हूँ। पहला विनर वो होता है जिसने पहला लाइक और पहला कमेंट किया होता है। हर सात बजे वीडियो आती है, तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना, ज़रूर कर लें, क्योंकि हर सात बजे आपको वर्ल्ड कप की वीडियो मिलेगी और हर सात बजे आपको ये तीन प्रोडक्ट में से एक प्रोडक्ट विन करने का बहुत आसान तरीका मिलने वाला है। फर्स्ट लाइक करो, कमेंट करो और विन करो। इतना ध्यान रखना, ये तीन प्रोडक्ट है, अभी भी दो प्रोडक्ट आप आराम से विन कर सकते हो। कैसे विन करोगे वो हम आगे देखेंगे। और ये भी ध्यान रखना कि गिव अवे उनके लिए हैं जो चैनल के सब्सक्राइबर है। अगर आपने नहीं किया है तो वो कर लेना है। अगर मैं बात करता हूँ इस मैच के बारे में, तो गाइस देखिए मैच के बारे में तो हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले ध्यान रखना मैच की फाइनल जो टीम होगी स्मॉल लीग की, जैसे हर मैच की टेलीग्राम पे मिलती है, ऐसे ही इस मैच की भी टीम टेलीग्राम पे मिलने वाली है। लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, जो भी ऐसे यूजर्स हैं जो ज्वाइन नहीं किए वो ज़रूर ज्वाइन कर लेना। अब अगर मैं बात करता हूँ इस मैच की मेन मेन चीज़ों के बारे में, तो गाइज देखिए ये जो मैच होगा ये चुन चिन्ना स्वामी स्टेडियम, ये वो वाला वेन्यू है जहाँ पे, जिसको मैं बोल सकता हूँ आरसीबी का होम ग्राउंड, और ये जाना जाता है एक बेहतरीन बैटिंग के लिए। ये एकमात्र ऐसा वेन्यू है जहाँ पे आप आराम से एक बहुत अच्छा स्कोर एक्सपेक्ट कर सकते हो। अगर मैं बात करता हूँ स्कोरिंग की तो 320 से 330 का स्कोर है, चाहे टीम ऑस्ट्रेलिया बैटिंग करे चाहे पाकिस्तान बैटिंग करे, क्योंकि दोनों टीमें इक्वल लेवल की टीमें हैं। हालांकि 60-40 का आंकड़ा मान के चलिए, पाकिस्तान थोड़ी कमज़ोर है ऑस्ट्रेलिया के कंपेयर में, बट स्टिल 40 का आंकड़ा पाकिस्तान की टीम जरूर देगी, क्योंकि पाकिस्तान की टीम की बॉलिंग काफ़ी अच्छी है। 320-330 में नॉर्मल स्कोर मान रहा हूँ और ये एक बैटिंग विकेट है। यहाँ हम बात करते हैं यहाँ पे जो मैचेस खेले गए उनके बारे में। सो गाइस देखिए लास्ट के चार मैचेस जो ओडीआई के मैचेस है, दो सौ छियासी, तीन सौ चौंतीस, तीन सौ तिरासी, दो सौ ग्यारह, ठीक है। इन तीन मैचेस को देखो, आराम से 500-500 का स्कोर हुआ है सेकंड, मतलब दो इनिंग के अंदर। यहाँ पे देखोगे 600, यहाँ पे देखोगे 700 के समथिंग स्कोर, यहाँ पे भी ये थोड़ा मतलब कम स्कोरिंग का मैच हुआ था। बाकी मोस्ट ऑफ द टाइम यहाँ पे बैटिंग बहुत ही अच्छी होती है, तो वही हिसाब से आपको टीम भी बनानी है। ऑस्ट्रेलिया बैटिंग करे तो भी बैटिंग विकेट के हिसाब से टीम बनानी है, और पाकिस्तानी टीम बैटिंग करे तो भी बैटिंग विकेट के हिसाब से टीम बनानी है। और बाकी फाइनल पिच रिपोर्ट आ ही जाएगी। फाइनल पिच रिपोर्ट में अगर कोई चेंजेस होते हैं, मान लो कि मैं यहाँ पे बैटिंग विकेट बता रहा हूँ लेकिन बैटिंग विकेट नहीं होके बॉलिंग विकेट होती है तो मैं आपको बता दूंगा। हालांकि जनरली यहाँ पे चाहे आप आईपीएल के मैचेस देख लो, चाहे आप ओडीआई वर्ल्ड जो मैचेस होते हैं ना इंटरनेशनल वाले, वो वाले देख लो, कोई सा भी मैच देख लो, आपको अच्छी बैटिंग दिखेगी। ये तो जो मतलब एक मैच है ये थोड़ा सा कम स्कोरिंग है, बाकी सारे मैचेस बहुत अच्छा स्कोर यहाँ पे हुआ है। टोटल यहाँ पे जो विकेट्स की बात आती है, 65% विकेट्स मिलते हैं पेसर्स को, जो फास्ट बॉलर्स है। और अगर मैं बात करता हूँ स्पिनर्स की, तो 35% विकेट्स मिलते हैं यहाँ स्पिन बॉलर्स को। तो पेसर्स बॉलर जो होंगे वो आपके लिए स्पिन बॉलर के कंपैरिजन में ज़्यादा इफेक्टिव होंगे। इतना ध्यान रखना कि स्पिन बॉलर फर्स्ट इनिंग के कंपैरिजन में सेकंड इनिंग में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और फर्स्ट इनिंग में पेसर्स काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे स्पिन के कंपैरिजन में। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है, मैं एक बार फिर आपको आ, सही तरीके से समझा देता हूँ कि जो पेसर्स होंगे वो फर्स्ट इनिंग में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, और सेकंड इनिंग में पेसर्स तो होंगे ही इंपॉर्टेंट, लेकिन पेसर्स के साथ साथ स्पिन बॉलर्स भी होंगे, तो ध्यान रखना इस पॉइंट को। उसके बाद अगर मैं बात करता हूं यहां से स्कोरिंग पैटर्न वगैरह की, सो गाइस देखिए टोटल यहाँ पे जो मैचेस खेले गए वो 23 खेले गए, जिसमें से एक मैच टाई हो गया था, मतलब रद्द हो गया था। 12 मैच जीती है जिसने पहले बॉलिंग की है वो टीम, और 10 मैच जीती है जिसने पहले बैटिंग की है वो टीम। उसके अलावा अगर मैं बात करता हूं उन 22 मैचेस की, तो गाइस देखिए 200 से नीचे केवल दो बार स्कोर हुआ है, 200 से नीचे। बाकी 200 से दो सौ उनचास के बीच 9 बार, वहीं पे 250 से 299 के बीच 4 बार, और अबव 308 बार। और लास्ट के चार मैचेस में से तीन मै-, दो मैच तो क्लियर ही है कि 300 प्लस गए, एक मैच दो सौ तिरासी के समथिंग गया था। तो आप बैटिंग विकेट के सही हिसाब से अगर टीम बनाओगे आपके लिए ज़्यादा बेहतर होगा, ये पर्सनली मैं बोल रहा हूँ। बाकी भाई आप अपने हिसाब से भी टीम बना सकते हो, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो नसूम अहमद जैसे प्लेयरों को कैप्टन लाते हैं एक बेहतरीन बैटिंग विकेट के हिसाब से। उनको ये लगता है कि राइटी बैट्समैन को राइट आर्म ऑफ ब्रेक या ऑफ स्पिनर आउट ही नहीं कर सकता। अगर आप ऐसी क्वाल ऐसी कैटेगरी वाले बंदे हो तो मैं कुछ नहीं बोलूँगा, बाकी जेन्युइन अगर फैंटेसी लॉजिक से खेलते हो तो फिर आपको समझनी पड़ेगी चीज़ों को कि क्या हो सकता है, किस तरीके की पॉसिबिलिटी ज़्यादा है। तुक्के तुक्के वालों के भरोसे रहोगे हारोगे, कंफर्म हारोगे। तुक्के वाले और प्लस में सिलेक्शन बेस वाले, ये दो लोग आपको कभी भी प्रॉफिट में नहीं रखेंगे और ये मैं गारंटी के साथ लिख के दे सकता हूँ। जो सिलेक्शन बेस की टीम बनाएगा वो आपको हरा के देगा, जो तुक्का लगाएगा वो आपको हरा के देगा। ये दो लोगों से दूर रहो, most of the time profit में रहोगे। रिसेंट फॉर्म की बात आती है तो अभी इंडिया से हार के आ रही है पाकिस्तान की टीम। बाकी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा था दो मैचेस में, एक मैच में तो फ्लॉप रही थी इंडिया के अगेंस्ट, दो मैच खेली दो जीती, एक मैच खेली वो हारी थी। आखिरी मैच जो था इंडिया के अगेंस्ट था, ये हार के आ रही है। ऑस्ट्रेलिया के मैच की बात आती है तो ये टीम दो मैच को हारी है और एक जीती है, जो कि ये आखिरी मैच को जीती थी, ठीक है। फोर्टी फाइव फिफ्टी फाइव है दोनों का, हालांकि फोर्टी सिक्सटी भी आप एक्सपेक्ट कर सकते हो क्योंकि पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया के कंपैरिजन में थोड़ी कमज़ोर टीम है, ठीक है। उसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ हेड टू हेड की, तो ऑस्ट्रेलिया की टीम ज़्यादा मतलब मैचेस जीती हुई है पाकिस्तान के कंपैरिजन में। बाकी पाकिस्तान की टीम अभी काफ़ी अच्छी हो गई है, पहले जो टीम थी वो पहले वो भी अच्छी थी, बट अभी फ़िलहाल उस टीम से काफ़ी अच्छी टीम आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, ठीक है। प्रोबेबल इलेवन की अगर मैं बात करता हूँ तो अब्दुल्ला शफीक, कुछ न्यूज़ अगर आपने देखी हो तो शायद वही था भाई, बीमारी वगैरह की कोई न्यूज़ आई थी शफीक की। बाकी देखते हैं, मेरे हिसाब से तो खेलने चाहिए, जैसे शुभमन गिल इंजर्ड वगैरह कुछ थे, सेम ऐसे ही भाई डेंगू वगैरह पता नहीं कोरोना वगैरह क्या जो भी है न्यूज़ आई थी कि भाई कुछ इश्यूज चल रही है, ठीक है। अब्दुल्ला शफीक के हो सकता है नहीं भी खेले, बाकी मेरे हिसाब से खेलने चाहिए। नहीं खेलेंगे तो भाई हम आराम से हटा देंगे, नहीं खेलेंगे तो हम कोई पागल तो है नहीं किसको लेके चलेंगे, डायरेक्टली हटा देंगे। फिलहाल एक्सपेक्टेड है कि ये चले, मतलब खेलना चाहिए। और ये ओपन करेगा इमामुल हक के साथ, दोनों अच्छे प्लेयर हैं। वन डाउन आएंगे बाबर आजम, मोहम्मद रिजवान, सऊद शकील, इफ्तिखार अहमद, शादाब खान, मोहम्मद नवाज, हसन अली, शाहीन आफरीदी और Haris Rauf. Expected lineup batting order के अकॉर्डिंग। इनके मेन मेन जो प्लेयर है वो कौन कौन है, शाहीन आफरीदी, हारिस रऊफ, उसके अलावा मोहम्मद रिजवान, बाबर आजम, ये चार मस्ट नीडेड प्लेयर है। चाहे ये ऑस्ट्रेलिया बैटिंग करे चाहे ऑस्ट्रेलिया बॉलिंग करे, इन चार को आप नहीं हटा सकते हो। बाकी के प्लेयरों में शादाब खान इंपॉर्टेंट बन जाता है जब टीम पाकिस्तान बैटिंग करती है तो, क्योंकि जब पाकिस्तान बैटिंग करेगी तो इनके पास बैटिंग का भी मौका होगा, और जब बैटिंग करने के बाद बॉलिंग करेगी टीम तो क्योंकि सेकंड इनिंग में स्पिनर्स को हेल्प होती होती है तो वहाँ पे ये बंदा आपके काम भी आ जाएगा। और क्योंकि ये ऐसा बॉलर है जो 10 ओवर आपको ज़रूर देगा, तो इसीलिए इनका रोल बढ़ जाता है। बैटिंग विकेट के हिसाब से अगर आप देखोगे तो इफ्तिकार का भी रोल आपके लिए इंपॉर्टेंट बनने वाला है। बाकी यहाँ से एक और चीज़ आप ध्यान रखना कि देखिए एक से लेके आपको आठ नंबर तक लेफ्टी राइटी के कॉम्बिनेशन देखने हैं। तो देखिए एक लेफ्टी ये रहा, दूसरा ये और तीसरा ये मोहम्मद नवाज, ठीक है। और अगर टीम पाकिस्तान बैटिंग करती है तो लगभग कंफर्म है कि बैटिंग इनकी आने वाली है, ठीक है। तो तीन लेफ्टी है इस टीम के अंदर, बस इतना ध्यान रखना, आगे इसी चीज़ का तोड़ मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। और विथ लॉजिक, विदाउट लॉजिक मैं कुछ भी नहीं बोलता हूँ, ये आपको मालूम होगा जो रेगुलर देखते हैं वीडियोस को। हो गया ये। अब हम बात करते हैं बेंच की। तो ये बेंच के चार प्लेयर है। पावर प्ले में शाहीन आफरीदी, हसन अली ये एक्सपेक्टेड है पावर प्ले में बॉलिंग करेंगे, जो जनरली कर रहे हैं अभी हालिया दिनों में। डेथ ओवर्स में हारिस रऊफ, शाहीन आफरीदी तो कंफर्म है ही, इनके साथ साथ हसन अली कुछ ओवर ला सकते हैं। बाकी अब हम बात करते हैं प्लेयर स्टेट्स की कि भाई कौन से ऐसे प्लेयर है जो ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाते हैं और कौन से ऐसे प्लेयर हैं जो पाकिस्तान के अगेंस्ट अच्छा परफॉर्मेंस दिखाते हैं ऑस्ट्रेलिया की तरफ से। तो पहले तो हम पाकिस्तान की बात कर रहे हैं तो इनका रिकॉर्ड देखते हैं। सो फॉर एग्जांपल अब्दुल्ला शफीक, क्योंकि ये तो अभी भाई डेब्यू अभी किया था बंदे ने, तो इनका कोई रिकॉर्ड नहीं है, इनका पहला मैच होगा ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट ओडीआई का। हम बात करते हैं इमामुल हक की। तो गाइज देखिए अब सबसे पहला ट्रम्प कार्ड आपके सामने आने वाला है। पहला ट्रम्प कार्ड, ऐसा ट्रम्प कार्ड जिसका सिलेक्शन की अगर मैं बात करता हूं तो आपको देखने को मिलेगा शायद बीस या बाईस के समथिंग इनका सिलेक्शन है। तो भाई आप बस लिटरली बता रहा हूँ, ये आपके लिए एक गेम चेंजर का काम करेगा। जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था ना कि यहाँ हम बात करेंगे उन गेम चेंजर्स की जो काफ़ी कम सिलेक्टेड है, लेकिन आपके लिए वो बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर होंगे। तो यहाँ हम बात करते हैं सबसे पहले इमामुल हक की, ठीक है। इमामुल हक का देखिए अगर मैं बात करता हूँ तो इनका सिलेक्शन है केवल 25 परसेंट, केवल और केवल 25 परसेंट, ठीक है। अब यहाँ पे आप इस बंदे की जो अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट इनकी इनिंग है वो देखिए, पिचासी, एक सौ तीन, एक सौ छः, एक सौ तीन, तिरपन, छियालीस, मतलब बहुत ही outstanding record. But minus point ये है कि इनकी फॉर्म अच्छी नहीं है, बट स्टिल ये आपके लिए गेम चेंजर का काम करेगा, ध्यान रख के चलना। और ऐसे मैं मन से नहीं बोल रहा हूँ कि इमामुल हक चलेगा जैसे लोग बोलते हैं, मैं प्योर लॉजिक के साथ आपको बता रहा हूँ। उसके बाद बाबर आजम है, अगेंस्ट बाबर आजम का रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। अगर आप देखोगे तो भाई लास्ट के पांच मैचेस में तीन मैच में हंड्रेड प्लस का स्कोर है, एक मैच में फिफ्टी प्लस और एक मैच में तीस। Against Australia Babar Azam outstanding player है, तो कैप्टनसी के लिए या कैप्टन नहीं तो वाइस कैप्टनसी के लिए तो बहुत बेस्ट होगा, ध्यान रख के चलना। उसके बाद हम बात करते हैं मोहम्मद रिजवान की। तो मोहम्मद रिजवान देखिए एक मैच में हंड्रेड प्लस का स्कोर है, बाकी के चार मैचेस में ये बंदा फ्लॉप रहा है। तो रिजवान को एज ए नॉर्मल प्लेयर हम जरूर लेंगे, बाकी कैप्टन वाइस कैप्टन देने वाले इस चीज़ का जरूर ध्यान रखना कि अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया रिकॉर्ड इनका ठीक ठाक नहीं है, लेकिन इनकी फॉर्म अच्छी है। जैसे इसकी फॉर्म अच्छी नहीं है इमामुल हक की, वैसे ही इनका इनका, इनकी फॉर्म अच्छी है, इनका रिकॉर्ड अच्छा नहीं है। इनका रिकॉर्ड अच्छा है तो इनकी फॉर्म अच्छी नहीं है। दोनों के पास कुछ है तो कुछ नहीं है, बट स्टिल इमामुल हक आपके लिए गेम चेंजर का काम करेगा, क्योंकि काफ़ी कम सिलेक्शन है इस बंदे का। बाकी हम बात करते हैं सऊद शकील की। एक मैच खेला ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट जिसमें ये फ्लॉप रहा था। देन यहाँ इफ्तिकार अहमद है। इफ्तिकार अहमद का भी इनका जो अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया परफॉर्मेंस है वो बेकार है, बट स्टिल मैं आपको बता देता हूँ, अगर टीम पाकिस्तान बैटिंग करती है पहले और अगर टॉप ऑर्डर कोलैप्स हो गया तो सबसे बढ़िया जो भूमिका निभाएगा एक अच्छी इनिंग की वो यही होगा। तो ग्रैंड लीग वगैरह जो खेलते हैं ना वो ज़रूर ट्राई करके चले। स्मॉल लीग में तो चलो चलता है कि भाई कोई नहीं लाएगा, ओपोनेंट भी बहुत सोचेगा इसको लाने के लिए, तो वो चलता है, लेकिन ग्रैंड लीग में ये चीज़ आपको ज़रूर ट्राई करनी है। शादाब खान ऑस्ट्रेलिया के लिए पहला मैच खेल रहा है। अब मुझे ये बिलीव नहीं हो रहा है कि भाई शादाब खान पहला मैच खेल रहा है। मैं तो इसको ये समझता था कि सबसे ज़्यादा ही मैच इसके होंगे, बट ये पहला मैच ओडीआई का। उसके बाद मोहम्मद नवाज है कि एक मैच खेला जिसमें ये फ्लॉप, एक मतलब एक विकेट है और ज़्यादा रन इन्होंने दिए थे। हसन अली ने मैचेस खेले और हसन अली ने रिकॉर्ड की अगर मैं बात करता हूँ, अच्छा ठीक ठाक सा रिकॉर्ड, एक मैच में पाँच विकेट भी है। हसन अली इंपॉर्टेंट केवल तब है जब बॉलिंग आती है टीम की, और उसका भी रीज़न क्या होगा कि डेथ ओवर्स में विकेट मिल जाते हैं, तो ये दो तीन ओवर डेथ में लेके आएगा। बाकी इनके पांच ही प्लेयर मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जिसमें शादाब की पहली बैटिंग पे इंपॉर्टेंट रोल होगा। उसके बाद यहाँ शाहीन और हारिस है, कैसा भी गंदा भी रिकॉर्ड क्यों ना हो इनको ज़रूर लेना है, कितना भी गंदा रिकॉर्ड क्यों ना हो, ये इनके गेम चेंजर प्लेयर है। उसके बाद हम बात करते हैं बेंच की, तो बेंच में ये चार प्लेयर हैं। फॉर एग्जांपल के लिए अगर अब्दुल्ला शफीक होता है कि भाई वो नहीं खेलता है तो इनके रिप्लेसमेंट में फ़खर ज़मान आएगा, जिन्होंने एक इनिंग अच्छी खेली हुई है। देन यहाँ पर हम बात करते हैं स्कोर कार्ड की, तो आखिरी मैच इनका था टीम इंडिया से, जो कि हार के आ रहे हैं। आखिरी मैच में इन दोनों ने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया। बॉलिंग अटैक में शाहीन आफरीदी ने सबसे गंदा परफॉर्मेंस मेरे अकॉर्डिंग था हारिस रऊफ का, बहुत भयंकर तरीके से इनकी पिटाई हुई थी। तो फिर but still Haris Rauf important होंगे क्योंकि वो एक अच्छा बॉलर है, चाहे लास्ट मैच में बहुत गंदा ही क्यों ना फ्लॉप हुआ हो, लेकिन ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट भी रिकॉर्ड अच्छा है, प्लस में विकेट टेकर, प्लस में दस ओवर कंफर्म, ठीक है। तो शाहीन, हारिस, बाबर, रिजवान चार मस्ट नीडेड, पांचवा शादाब और रिस्क टेकर्स के लिए इमामुल हक। और क्यों है मैं ये नहीं बताऊंगा, ये मैंने ऑलरेडी बता दिया है। सेकंड मैच की बात आती है, अब्दुल्ला शफीक ने बहुत अच्छी इनिंग खेली थी, ये श्रीलंका के अगेंस्ट मैच था जो ये टीम जीती भी थी, और उसका मैन ऑफ द मैच था मोहम्मद रिजवान। बॉलिंग में देखोगे तो चार विकेट हसन अली ने लिए, दो हारिस ने, एक नवाज ने, एक शाहीन ने और एक शादाब ने। इफ्तिकार फ्लॉप रहे थे। थर्ड मैच की बात आती है, ये भी टीम जीती थी, इसमें नीदरलैंड से मैच था इनका। सऊद शकील रिजवान ने अच्छी इनिंग खेली थी और यही इनके टॉप स्कोरर भी थे। बॉलिंग अटैक की बात आती है तो तीन हारिस को मिले, दो हसन को, मतलब सबको विकेट मिले थे जिन्होंने बॉलिंग की, और यही इनके प्रॉपर बॉलर। इफ्तिकार हालांकि मेन बॉलर का रोल तभी करेगा जब सामने लेफ्टी होंगे, अगर राइटी है तो इनके ओवर कम आएंगे, इनको तभी बॉलिंग मिलेगी जब कोई बॉलर है, उसको बैट्समैन अटैक पे अटैक करे जा रहा है, वो बॉलिंग पे चौके छक्के, यानी कि ज़्यादा रन वो खा रहा है ना, तब जाके इनको बॉलिंग मिलेगी। तो ग्रैंड लीग में तो मैंने बोल ही दिया है ना कि आप ट्राई करो, स्मॉल लीग में ये क्या है, रिस्की प्लेयर बन जाता है। अब हम बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया की। अब इसके बारे में बात करने से पहले मैं आपको एक चीज़ ज़रूर बोलूँगा कि देखिए, अगर अभी भी आपने लाइक नहीं किया है वीडियो को, पाँच हज़ार लाइक्स का टारगेट दे रहा हूँ, कंप्लीट करवा देना यार, ठीक है। और उसके अलावा गिव अवे भी होगा आगे वीडियो में वो, लेकिन उनके लिए है जो चैनल के सब्सक्राइबर है। अगर आपने नहीं किया है अभी भी तो कर लेना, ताकि आने वाली वीडियोस में भी गिव अवे आपको मिले, और दूसरा आपको जो है ना इस वीडियो में गिव अवे, उसमें भी आप लोग पार्टिसिपेट हो पाओ। देखिए मेरे हिसाब से तो कोई चेंज होना नहीं चाहिए टीम ऑस्ट्रेलिया के अंदर। वार्नर, मिचेल मार्श ओपन करेंगे, Steve Smith one down, Labuschagne second down, Maxwell, Inglis, Stoinis, Starc, Pat Cummins, Zampa और हेजलवुड। ये एक्सपेक्टेड लाइनअप और ये बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग एक से लेके आठ तक अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे केवल एक लेफ्टी है, वो है डेविड वार्नर। राइटी राइटी भरे पड़े, तो इसका मतलब है कि वहाँ से जो इंपॉर्टेंट प्लेयर होगा वो मोहम्मद नवाज और शादाब खान होंगे, इफ्तिकार का रोल कम हो जाएगा। वहाँ पे तीन लेफ्टी है, तो अब यहाँ से हम देखते हैं कि ऑफ स्पिनर कौन है, तो भाई वो है ग्लेन मैक्सवेल। ग्लेन मैक्सवेल आपके लिए कैप्टनसी के लिए बहुत बेस्ट ऑप्शन है। सबसे बड़ा पॉइंट, तीन लेफ्टी है तो बॉलिंग दस ओवर, वैसे दस ओवर तो ये वैसे भी करेगा ही, ठीक है, लेकिन विकेट्स के चांसेस बढ़ गए। दूसरा बड़ा पॉइंट, ये वेन्यू कहाँ है, चेन्नई में, ये आरसीबी का वेन्यू है ये, ठीक है, चिन्नास्वामी। तो और ये आरसीबी का मेन प्लेयर है, मतलब होम ग्राउंड बोल सकता हूँ मैं, ठीक है। तो दूसरा जो मेन पॉइंट आ गया वो क्या कि मैक्सवेल का ये होम ग्राउंड है। तीसरा मेन पॉइंट क्या आ जाएगा कि दस ओवर भी देगा, और क्योंकि पाकिस्तान का जो बॉलिंग अटैक है, स्पेशली पावर प्ले में शाहीन आफरीदी आपको बताइए कि वो विकेट टेकर बॉलर है। फॉर एग्जाम्पल के लिए अगर वार्नर और मार्श दोनों चले गए, ठीक है, मान लो एग्जाम्पल के लिए, तो उस केस में भाई स्टीवन स्मिथ भी अच्छा प्लेयर है नो डाउट, बट ये कंफर्म हो जाएगी कि फिर भाई बैटिंग आएगी, कंफर्म आने वाली मैक्सवेल की। मैक्सवेल की बैटिंग आएगी तो वो क्या कर सकता है ये मुझे बताने की जरूरत है नहीं। तो मैं बस इतना बोलूँगा कि कैप्टनसी के लिए जो रिस्क लेने वाले बंदे, क्योंकि इस मैच में मोस्ट ऑफ द यूजर्स का कैप्टन या तो मोहम्मद रिजवान होगा जिसकी फॉर्म प्लस अच्छे परफॉर्मेंस की वजह से, लेकिन आपने देखा होगा अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया वो बिल्कुल फ्लॉप रहे हैं। उसके अलावा और दूसरी तरफ देखिए कैप्टनसी के लिए तो डेविड वार्नर भी बहुत हाई सेलेक्टेड है कैप्टनसी में, तो वो होगा, ये लोग बनाएंगे, लेकिन आपके लिए बेस्ट मैक्सवेल ही होगा और रीज़न मैं बता चुका हूँ, मेरा भी यही होगा, ठीक है। उसके अलावा इंग्लिश, स्टोइनिस, स्टार्क, कमिंस और जैम्पा और हेजलवुड, ये एक्सपेक्टेड लाइनअप बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग। मेन इसमें अगर ट्रम्प कार्ड देखोगे तो आगे मैं अभी इनको रिकॉर्ड के अकॉर्डिंग बताऊंगा। स्टार्क एक्सपेक्टेड है हेजलवुड के साथ पावर प्ले में, और स्टार्क डेथ में कमिंस और हेजलवुड के साथ आने वाला है। अब हम बात करते हैं कि कौन से ऐसे प्लेयर है जो पाकिस्तान के अगेंस्ट काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाते हैं, फिर उसी के अकॉर्डिंग तो हम टीम में उनको लेंगे ना। सो गाइस देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे डेविड वार्नर की। तो डेविड वार्नर एक सौ उन्यासी, एक सौ सात, एक सौ तीस, पैंतीस, सोलह, मतलब लास्ट के पाँच मैच में, लास्ट के पाँच छोड़ो, लास्ट के तीन मैच में इनके तीनों मैचेस में सेंचुरी है और एक मैच में तो आउटस्टैंडिंग एक सौ उन्यासी रन का मतलब स्कोर। तो भाई डेविड वार्नर आपके लिए मस्ट नीडेड प्लेयर है। वैसे मुझे पता है कि डेविड वार्नर को तो आप ड्रॉप नहीं करोगे, लेकिन कई हरामी ऐसे भी हैं जो ड्रॉप करेंगे, भाई उनके चक्करों में मत पड़ना। मुझे नहीं पता है वो करेगा नहीं करेगा, आप समझदार हो, समझ गए होंगे, लेकिन भाई गेम को समझ के खेलना है, ऐसे तुक्के मत लगाना कि वो नहीं चलेगा। भाई क्यों नहीं चलेगा ये तो बताओ, नहीं चलेगा बस भाई क्यों, ये, ये कोई बात थोड़ी होती है यार। मिचेल मार्श की बात आती है, मिचेल मार्श का रिकॉर्ड अगेंस्ट पाकिस्तान बहुत ही गंदा है, बहुत ज़्यादा गंदा है। ड्रॉप करने की सोच रहे हो तो इसको तो करना मत, इसको ट्राई कर सकते हो, मैं तो मना करूंगा क्योंकि बैटिंग विकेट है ये। बैटिंग विकेट पे भाई आपने देखा ही होगा लिटन दास, लिटन दास ने कितनी अच्छी इनिंग खेली इंडिया के अगेंस्ट। तो वही है बैटिंग विकेट का भाई फ़ायदा होता है प्लेयर्स को, और स्पेशली ओपनर हो तो टिक गया मार्च तो बहुत बुरा मार के जाएगा, बट स्टिल ये चलता है कि भाई रिकॉर्ड गंदा है तो सोच सकते हैं ड्रॉपिंग का, रिकॉर्ड के बेस पे, ऐसे मन के बेस पे नहीं कि भाई बस ड्रॉप करेंगे, ठीक है। स्टीवन स्मिथ की बात आती है, बहुत अच्छा प्लेयर है, लेकिन आ, वही बात है कि भाई ये बंदा मतलब मेरे हर मैच में कैप्टन होता है, आपको पता ही होगा। मेरा विराट कोहली, स्टीवन स्मिथ दो बेहतरीन फेवरेट प्लेयर्स में आते हैं, ठीक है। तो स्मिथ मैं चाहता हूँ कैप्टन बनाना, लेकिन मैं इसलिए नहीं बना पाऊंगा क्योंकि तीन लेफ्टी होने के कारण मेरा मन फिर गया और ब्रेक के कारण, क्योंकि वहाँ पे तीन लेफ्टी तो विकेट्स के चांसेस, फिर दस ओवर प्लस, फिर प्लस पॉइंट उनका बैटिंग विकेट किसका, ग्लेन मैक्सवेल का, इसीलिए तो स्मिथ इंपॉर्टेंट है, एज अ नॉर्मल प्लेयर जरूर लेना है, चाहे कितनी भी गंदी फॉर्म हो कुछ भी हो, लेना तो है आपको, ड्रॉप नहीं करना है आपके। उसके बाद लबुशांगे, लबुशांगे का रिकॉर्ड उतना कुछ खास है नहीं, but still Labuschagne important role अदा करेगा अगर टीम की पहले बैटिंग आई तो। उसके बाद यहाँ हम बात करते हैं मैक्सवेल की, तो मैक्सवेल का रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है, बहुत ही अच्छा है। अगर आप देखोगे बीस, सत्तानवे, सत्तर, इकहत्तर, उन्नीस, बॉलिंग में हालांकि विकेट नहीं मिला है, बट स्टिल बैटिंग से इस बंदे का एक विकेट लिया हुआ है बॉलिंग में, एक यहाँ पे एक यहाँ पे, दो विकेट हैं, और इसीलिए ये सबसे बेस्ट कैप्टन भी होगा। अब आप समझदार हो तो समझ गए होंगे कि क्यों मैं इसको कैप्टनसी देने वाला हूँ। इंग्लिश स्टोइनिस है, स्टोइनिस का रिकॉर्ड ठीक ठाक है against Pakistan, but Stoinis batting down कर रहा है, बॉलिंग से कोई मतलब नहीं बन रहा है, तो लेने से केवल ग्रैंड लीग में फ़ायदा होगा, स्मॉल लीग में तो कोई मतलब बनेगा नहीं। हैज़लवुड की बात आती है तो हैज़लवुड का रिकॉर्ड जो है ना वो बहुत अच्छा है, और फिर पाकिस्तान के पावर जो ओपनर प्लेयर है वो है इमामुल हक और अब्दुल्ला शफीक। अब इमामुल हक का रिकॉर्ड बड़ा अच्छा है, लेकिन अगेंस्ट रिकॉर्ड तो अच्छा है, लेकिन इनकी जो फॉर्म है ना वो अच्छी नहीं है। बहुत सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड बहुत अच्छा होता है अगेंस्ट, लेकिन जब फॉर्म ख़राब होती है तो फिर वो कोई काम का नहीं आता है। तो हैज़लवुड के लिए क्या है ना ये अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि हैज़लवुड वैसे भी विकेट टेकर है, तो पावर प्ले में विकेट अगर लेता है तो अब्दुल्ला शफीक हो गया, इनका विकेट निकाल सकता है। हेजलवुड टीम की पहली बॉलिंग पे मस्ट नीडेड प्लेयर है, क्योंकि 10 ओवर देगा, पावर प्ले में भी डेथ में भी 10 ओवर देगा, मेन तो ये देख लो 10 ओवर देगा, और विकेट टेकर के साथ साथ रिकॉर्ड बहुत अच्छा है। स्टार्क की बात आती है, गलती से भी ड्रॉप मत कर देना, और करना चाहो तो कर देना, मैं तो मना करूंगा, ठीक है। उसके बाद पैट कमिंस और जेम्पा है, जेम्पा को ट्राई कर सकते हो ड्रॉप करने का, पहली बैटिंग, पहली जब इनकी बॉलिंग आती है तब। अगर बैटिंग आती है तो फिर आप गलती करोगे ड्रॉप करके, क्योंकि स्पिन को सेकेंड इनिंग में हेल्प होती है। उसके अलावा यहाँ पे पैट कमिंस है, इनका भी सेम सीन है कि अगर टीम बैटिंग करती है तो क्योंकि डेथ ओवर्स में बॉलिंग करते हैं और बैटिंग करती है तो मान लो ज़्यादा अगर रन नहीं बना पाई ऑस्ट्रेलिया की टीम, तो फिर अगर ज़्यादा रन नहीं बना पाई तो मैच जाएगा ही नहीं वहाँ पे। और फिर ये विकेट टेकिंग नेचर के बॉलर तभी है जब टीम की पहले बॉलिंग आती है। पहले बॉलिंग आती है तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होंगे, उसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन बैटिंग आती है, पहले बॉलिंग आती है तो फिर जैसे स्टार्क इंपॉर्टेंट, हेजलवुड इंपॉर्टेंट, ये भी इंपॉर्टेंट होंगे। लेकिन जब पहले बैटिंग आएगी तो फिर थोड़ा सा मतलब मतलब मैं कह सकता हूँ कि आप ड्रॉप कर सकते हो। और वहीं पे इनका उल्टा है, जब इनकी पहले बॉलिंग आएगी तो ये दिक्कत, ये आपके लिए इतने अच्छे ऑप्शन नहीं बनेंगे। लेकिन जैसे इनकी बैटिंग आएगी तो सेकंड इनिंग में स्लो होगा विकेट, तो ये इंपॉर्टेंट काम करेंगे। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है एडम जेम्पा की, क्योंकि सेकंड इनिंग में विकेट स्लो हो जाता है। अब हम बात करते हैं बेंच की, तो ये बेंच के प्लेयर है जो एलेक्स केरी आ, आ सकते हैं इंग्लिश की जगह पे। बाकी इंग्लिश का भाई परफॉर्मेंस अच्छा था, मेरे हिसाब से तो आने नहीं चाहिए, लेकिन एक ही मौका बनता है तो फिर वो यही है, इंग्लिश की जगह पे कैरी। बाकी उसके भी चांसेस कम क्यों है, क्योंकि इंग्लिश ने अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया था आखिरी मैच में। अब हम बात करते हैं यहाँ से स्कोर कार्ड की, तो आखिरी मैच ये टीम जीत के आ रही है और उसके जो मतलब मेन मैं अगर बोलूँ अच्छे परफॉर्मेंस की तो वो इंग्लिश ही थे भाई। इसी बंदे ने अच्छी खासी इनिंग खेली, टीम को मैच को आसानी से जिताया। तो हाईएस्ट स्कोरर इंग्लिश थे। बॉलिंग अटैक की बात आती है, चार विकेट एडम जेम्पा ने लिए जो मतलब सबसे ज़्यादा विकेट थे। बॉलिंग में स्टार्क दस, ग्लेन मैक्सवेल ने भी दस ही किए क्योंकि नौ पॉइंट तीन और क्योंकि वो ऑल आउट हो गई थी तो दस ही मान के चलिए। जेम्पा ने आठ में चार विकेट लिए। स्टोइनिस देखिए बॉलिंग के और कट जाते हैं, बैटिंग में बहुत डाउन, तो मैं तो सजेस्ट करूंगा नहीं स्मॉल लीग में, ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करें। जैसे इफ्तिकार अहमद है, वो भी टॉप ऑर्डर फ्लॉप होगा तब इंपॉर्टेंट होंगे, ऐसे ही इनका भी सेम सीन होने वाला है। सेकेंड मैच की बात आती है तो ये वाला मैच जो है टीम हार के आ रही थी, इसमें अगर आप देखोगे मैक्सवेल ने दो विकेट निकाले थे और बैटिंग में लबुशांगे ने सबसे ज़्यादा स्कोर किया था। थर्ड मैच की बात आती है, ये मैच इनका जो है हार गई थी ये भी, और यहाँ पे आप देखोगे हेजलवुड ने तीन विकेट निकाले, स्टार्क ने एक विकेट, बाकी बैटिंग में स्टीवन स्मिथ, ये इंडिया से मैच था और इंडिया ने इनको हरा दिया था, ठीक है। 46 हाईएस्ट रन थे जो स्टीवन स्मिथ ने बनाए थे। तो मैंने आपको बैटिंग का रिकॉर्ड भी दिखाया, कि किस प्लेयर का कैसा रिकॉर्ड है अगेंस्ट में, और गेम चेंजर प्लेयर भी बताएँ, कैप्टनसी का भी आपको मैंने ऑप्शन दिया। वीसी में बस मैं थोड़ा कंफ्यूज हूँ कि भाई मुझे बाबर आजम के साथ जाना चाहिए वार्नर के साथ, क्योंकि दोनों अच्छे हैं, दोनों बहुत बेस्ट है। लेकिन डर ये है ना कि जो शाहीन आफरीदी वो विकेट टेकिंग नेचर का बॉलर है, अब अगर वो ले गया ना डेविड वार्नर को तो दिक्कत हो जाएगी। तो और बाबर आजम ऐसा प्लेयर है जो धीरे धीरे खेलेगा और रन बना देगा, लेकिन वार्नर का सेम उल्टा हाल है, वो पावर प्ले में टिका रहना बहुत बुरा मार के जाएगा। मैं थोड़ा कंफ्यूज हूँ कि यार वीसी बनाए तो किसको बनाए, मैं अभी आपको टीम भी दिखाता हूँ। तो ये सारी चीज़ें आपने देख ही ली होगी। अब हम बात करते हैं, अच्छा गिव अवे भी है इस वीडियो में, जो कि हर वीडियो में ही होता है। सब्सक्राइब कर लेना जिन्होंने नहीं किया है, क्योंकि गिव अवे किन के लिए हैं, जो चैनल के सब्सक्राइबर्स हैं। और वीडियो को भी लाइक कर देना, और वीडियो में पाँच हज़ार लाइक्स का टारगेट है और मुझे उम्मीद है कि आप लोग करवा दोगे। अच्छा गिव अवे क्या है वो मैं देखिए, सबसे पहले तो जिसने चैनल में पहला लाइक और पहला, इस वीडियो में पहला लाइक और पहला कमेंट किया वो विनर है, ये तो कंफर्म है। अब आपको एक कमेंट करना है, और कमेंट करने से पहले ध्यान रखना आपने लोगो लगा हुआ होना चाहिए। आपने अगर लोगो नहीं लगा रखा है तो आप विनर नहीं बन पाओगे। आप कमेंट कुछ भी कर सकते हो। एक तो बंदा मैं लकीली सेलेक्ट करूंगा और मैं अपनी तरफ से एक प्राइज देने वाला हूँ। लास्ट के तीन वीडियोस के गिव अवे विनर्स अनाउंसमेंट नहीं हुए, बट आज कंफर्म हो जाएंगे, वो विनर्स को भी प्राइज मतलब मिल जाएगा और इस वीडियो को भी मिल जाएगा, ठीक है। तो विनर दो आएंगे, उसमें पहला विनर वो होगा जिसके कमेंट पे सबसे ज़्यादा लाइक होंगे और दूसरा विनर सेलेक्ट होगा रेंडमली, क्योंकि ज़रूरी तो नहीं है ना कि आप कमेंट करोगे तो आपके नंबर, आपके जो कमेंट पे सबसे ज़्यादा लाइक आए नहीं आए। तो एक बंदा मैं वैसे सेलेक्ट कर रहा हूँ जो रैंडम होता है। और प्राइज का तो आपको पता ही होगा, मेरी तरफ से सारी चीज़ें फेयर होती है, प्राइज आपको मिलेगा, कंफर्म गारंटी है कि मिलेगा अगर आप विनर होते हो तो, ठीक है। तो पार्टिसिपेट जरूर करना, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना अगर आपने नहीं किया है तो। उसके बाद हम बात करते हैं टेलीग्राम की। तो जैसा मैंने पहले मैच की टीम अभी आपको दिखाया था स्टार्टिंग में, अगर आप स्टार्टिंग से वीडियो देख रहे हो तो जो न्यूजीलैंड और सॉरी इंडिया का मैच था बांग्लादेश से, हाँ न्यूजीलैंड का भी मैच हमने विन किया था, अफगानिस्तान से जो मैच था, इंडिया का जो मैच था बांग्लादेश से वो भी हमने विन किया। तो इन मैचेस की टीम आती ही टेलीग्राम पे है, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मैंने दिया हुआ है, आपको ज़रूर ज्वाइन कर लेना है, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं हमारी डेमो टीम की। तो गाइज देखिए, डेमो टीम में बस मैं आपको लिटरली एक चीज़ बताना चाहूँगा कि मैं जो टीम बना रहा हूँ ना, ये क्योंकि एक बैटिंग विकेट के हिसाब से टीम बना रहा हूँ, ये एक अच्छा स्कोर है बैटिंग वाला। सो फर्स्ट ऑफ ऑल तो विकेट कीपिंग में मैंने मोहम्मद रिजवान को पिक किया है और जो बेस्ट भी है उसमें कोई डाउट नहीं है। ऑलराउंडर सेक्शन में पाओगे तो यहाँ से ग्लेन मैक्सवेल को मैंने पिक किया हुआ है, बहुत अच्छे प्लेयर है, मस्ट नीडेड प्लेयर है। उसके बाद यहाँ से आ जाइए आप बॉलिंग सेक्शन में, स्टार्क, शाहीन आफरीदी, जोश हेजलवुड और हारिस रऊफ। जैसे ही टीम की पहले बॉलिंग आती है उस केस में, मतलब कोई सी भी टीम की, जैसे फॉर एग्जांपल के लिए कि ऑस्ट्रेलिया की टीम है। अगर इन्होंने पहले बॉलिंग की तो मेरा पांचवा बॉलर जो होगा वो पैट कमिंस होगा और उसका रीज़न होगा उसकी डेथ ओवर्स में बॉलिंग करना। जैसे ही टीम की पहले बैटिंग आती है तो उस केस में मेरा बॉलर रहेगा एडम जेम्पा और उसका रीज़न होगा सेकेंड इनिंग में स्पिन को हेल्प होगी और इसीलिए मैं उसको लूंगा। रीज़न समझ में आ ही रहा होगा आपको। फिर आ जाते हैं, चलो एक बार इसके इसको इग्नोर करके चलते हैं। बैटिंग सेक्शन में आ जाइए, बाबर आजम आ, मतलब डेविड वार्नर और स्टीवन स्मिथ। देखिए ये मेरे नौ प्लेयर आप जो अभी स्क्रीन पे देख रहे हो ना, ये मेरे कंफर्म है कि मेरी टीम से ये हटेंगे नहीं। अब ये बचे दो प्लेयर है ना, ये ऐसे प्लेयर है जो गेम डिसाइड करेंगे। सो गाइस देखिए ट्रम्प कार्ड एक प्लेयर है जो मैंने बताया था आपको वीडियो में, मैंने एक ट्रम्प कार्ड को बताया था, आपको पता ही होगा वो ट्रम्प कार्ड कौन है अगर आप वीडियो को देख रहे हो तो। एक तो वो मेरी टीम में होगा और एक मेरी टीम में, अब मैं थोड़ा सा ये है कि भाई मैं शायद आपके साथ भी जा सकता हूँ और यहीं पे पैट कमिंस के साथ भी जा सकता हूँ, ठीक है। अभी फ़िलहाल के लिए मैं शादाब के साथ जा रहा हूँ। तो ये मेरी टीम है इस मैच की स्मॉल लीग की। कैप्टन मेरे रहेंगे ग्लेन मैक्सवेल, रीज़न समझ में आ ही गया होगा। वीसी में थोड़ा सा कंफ्यूजन जरूर है, लेकिन स्टिल मेरा वीसी बाबर आजम होगा। वार्नर अदर ऑप्शन होगा, अगर आप चाहो तो इनको बिल्कुल बना सकते हो, ठीक है, मैं आपको मना बिल्कुल भी नहीं करूंगा। कैप्टन मेरे Maxwell, vice captain Babar Azam, इलेवंथवा प्लेयर जिन्होंने वीडियो को देखा होगा उनको मालूम होगा और रीज़न भी मालूम होगा क्यों वो इलेवंथवा प्लेयर होगा। बाकी चेंजेस जो भी होंगे ना वो इन्फॉर्म कर दूँ, मैं आपको कर दूंगा। टेलीग्राम का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो जरूर ज्वाइन कर लेना। अब देखिए अगर आप ये मैच खेल रहे हो ना, मैं आपको एक छोटा सा सजेशन देना चाहूँगा, मर्जी आपकी है लेना नहीं लेना। सो गाइस देखिए एक एप्लीकेशन है जिसका नाम है लीग इलेवन, ठीक है। तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अगर आप फैंटेसी खेलते हो तो ट्राई करें लीग इलेवन को, जो एक ऐसा एप्लीकेशन है जो आपकी बहुत सारी बचत कर सकता है। फॉर एग्जांपल के लिए एक कॉन्टेस्ट ड्रीम इलेवन पे अगर आप देखोगे तो सत्तावन सौ पचास का मिलता है। सेम कॉन्टेस्ट आपको पाँच हज़ार पचास का मिलेगा, पाँच हज़ार पचास, सीधे सात सौ रुपये की सेविंग। और हर Sunday to Sunday give away, एक परसेंट प्लेटफॉर्म फीस। तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, जरूर डाउनलोड कर लेना, और डिस्क्रिप्शन में लिंक टेलीग्राम का भी दिया हुआ है, वो भी ज्वाइन कर लेना। फिलहाल यही है इस वीडियो में, जो भी चेंजेस होंगे वो टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर दिए जाएंगे, और बाकी तो आप समझदार हो, ठीक है, टेलीग्राम ज्वाइन कर ही लोगे। और ट्रम्प कार्ड जो मैंने बताया उस हिसाब से कॉम्बिनेशन ग्रैंड लीग वगैरह में भी ट्राई करना है। तो फिलहाल यही है, बाकी जो भी होगा वो टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। पाँच हज़ार लाइक्स का टारगेट है, उम्मीद करता हूँ आप लोग जरूर करवा दोगे, ठीक है। Thank you दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।